हाय एवरीवन, सो इस वीडियो में हम बात करेंगे Mphasis के बारे में। तो Mphasis के बारे में इस वीडियो में जो मैं पर्टिकुलरली मतलब डिस्कस करने वाला हूँ वो है उसका जॉब रोल। मतलब अगर आप Mphasis में सेलेक्ट होते हो तो आपको बेसिकली काम क्या करना होता है उसके बारे में इस वीडियो में हम डिस्कस करने वाले हैं। तो सबसे पहले अगर आप Mphasis ज्वाइन करोगे तो आपकी ट्रेनिंग्स होती हैं। तो जो ट्रेनिंग्स होंगी वो आपकी, आपके डोमेन स्पेसिफिक होती हैं जो एक महीने से लेकर तीन महीने तक चल सकती हैं, ठीक है। और अभी जब आपका अगर वर्चुअली आपका ट्रेनिंग हो रहा है तो उसका पीरियड थोड़ा कम हो गया है, वरना Mphasis पहले एक पर्टिकुलर लोकेशन पर भेज के आपकी ट्रेनिंग करती थी, उसके बाद आपको प्रोजेक्ट्स के हिसाब से Mphasis के अदर लोकेशंस पे भेजा जाता था, ठीक है। तो अभी की मैं ट्रेनिंग्स की बात करूं तो अभी जो जनरली डोमेन्स चल रहे हैं Mphasis में जिसमें आपको ट्रेन किया जा सकता है वो है जावा, टेस्टिंग, एसक्यूएल और काफ़ी ज़्यादा चांसेस हैं कि डॉट नेट, इनके ऊपर आपको जनरली ट्रेन किया जा सकता है। या फिर इसके अलावा Mphasis आपका कई और जगह पे भी काम कर रही है, जैसे कि सैप पे काम कर रही है, डेटाबेसेस पे काम कर रही है, तो अदर डोमेन्स पे भी आपको ट्रेनिंग मिल सकती है। तो डोमेन स्पेसिफिक होती है आपकी ट्रेनिंग, तो जो भी आपका डोमेन होगा उस हिसाब से आपको उतने पीरियड के हिसाब से ट्रेनिंग मिलेगी। अब कई लोग पूछते हैं कि Mphasis में अगर हम एग्जाम में सिक्सटी परसेंट स्कोर ना कर पाएँ, जो कि ऑनलाइन असेसमेंट होता है, तो क्या होगा जो ट्रेनिंग के बाद जो एग्ज़ाम होता है? तो कुछ भी नहीं होगा। बस एक चीज़ होती है कि जो लोग काफ़ी अच्छा परफॉर्म करते हैं उनको अच्छे प्रोजेक्ट्स मिलते हैं, जो बहुत लार्जर स्केल पे होते हैं, बड़े प्रोजेक्ट्स होते हैं जिन पे फोकस ज़्यादा होता है, तो वो आपको मिलता है। दूसरी बात, अगर आप ट्रेनिंग्स अच्छे से नहीं करोगे तो आपको कहीं ना कहीं प्रोजेक्ट्स में दिक्कत आएगी। क्योंकि प्रोजेक्ट्स में आपको दिक्कत क्यों आएगी? क्योंकि प्रोजेक्ट्स में बेसिकली क्या होता है, आपने जो चीज़ ट्रेनिंग में सीखी है उसी चीज़ को आप इम्प्लीमेंट कर रहे होते हो। तो अगर आपने ढंग से सीखी ही नहीं है तो आपको कहीं ना कहीं प्रोजेक्ट में हेक्टिक चीज़ का सामना करना ही पड़ेगा। अब मैं बात करता हूँ, मैंने आपको कुछ डोमेन्स बताए, उस हिसाब से Mphasis में काम कैसे होता है। अगर मैं काम की बात करूँ तो सबसे पहले मैं बताना चाहता हूँ कि Mphasis में टोटल आपके तीन टाइप के जॉब हैं। एक होता है सपोर्ट का जॉब, एक होता है डेवलपमेंट का जॉब, एक होता है टेस्टिंग का जॉब, ठीक है। आप जब ज्वाइन करोगे तो आप एज अ ट्रेनी ज्वाइन कर रहे होगे, एसोसिएट ट्रेनी I think. तो जब आप ज्वाइन करोगे तो आप एज अ एसोसिएट ट्रेनिंग कर रहे होगे। अब यहाँ आपको क्या जॉब मिलेगा, आपको या तो डेवलपमेंट का मिलेगा या फिर आपको टेस्टिंग का मिलेगा, क्योंकि जो सपोर्ट वाला रोल है उसके लिए Mphasis की एक अलग से हायरिंग होती है टेक सपोर्ट के लिए, ठीक है। तो इन दोनों में से आपको एक कोई जॉब मिलेगा, लेकिन वो बात अलग है कि इन दोनों में से भी हो सकता है कि आपको प्रोजेक्ट में कुछ सपोर्ट का काम करना पड़े, क्योंकि ये चीज़ फिक्स नहीं है कि अगर आप इसी रोल में जा रहे हो तो आपको सपोर्ट का काम नहीं करना पड़ेगा। मतलब नाम से एसोसिएट सॉफ्टवेयर इंजीनियर है, लेकिन आ, हो सकता है कि आपको सपोर्ट का काम करना पड़े, लेकिन रेयर चांस है, ठीक है। अब मैं काम की बात करता हूँ तो काम में बेसिकली क्या होता है कि Mphasis में जैसे मैंने आपको बताया कि हो सकता है आपको या तो डेवलपमेंट मिले या टेस्टिंग मिले। तो डेवलपमेंट के काम में क्या होता है कि आपको सबसे पहले कुछ टास्क वगैरह असाइन किए जाते हैं Mphasis में, उसके बाद आपको क्या करना पड़ता है, उसका डॉक्यूमेंटेशन होता है। डॉक्यूमेंटेशन हो के आप अपने टीम वगैरह से डिस्कस करके, मतलब आप अगर ऐसा फ्रेशर ज्वाइन कर रहे हो तो आपको प्रोजेक्ट में या तो शेडो कराया जाएगा। तो आपको क्या होता है कि किसी एक सीनियर लेवल के आदमी के अंडर में दिया जाता है। तो आप क्या कर रहे हो बेसिकली, आप वो जो बोलेगा आप वो करोगे, ठीक है। आपको उसके साथ मतलब कोऑपरेट करके काम करवाना है और मेन जो टास्क दिया जाएगा वो आपके अबव सीनियर वाले को दिया जाएगा, वो आपको स्मॉल ऑब्जेक्ट्स देगा, ठीक है। तो कहीं ना कहीं लर्निंग के मामले में ये चीज़ बहुत अच्छी है। तो आप क्या कर रहे होगे, आप डॉक्यूमेंटेशन का काम कर रहे होगे, आप छोटे मोटे बग्स वगैरह फेस करने का काम कर रहे होगे, आप टिकट सॉल्व करने का काम कर रहे होगे, आप कोड का काम कर रहे होगे, मतलब लेकिन आपको कोई भी चीज़ करने से पहले उसको बहुत प्रॉपर ट्रेनिंग दी जाती है Mphasis में और आपको सिखाया भी जाएगा। अंदर प्रोजेक्ट में भी कई बार केटी होते हैं तो उसमें भी आपको सिखाया जाएगा। तो वर्क की कोई टेंशन लेने की बात नहीं है। तीसरी बात अगर मैं बात करूं वर्क कल्चर की, तो यार Mphasis उन लोगों के लिए अच्छी है जिनको काफ़ी रिलैक्स एनवायरनमेंट चाहिए, क्योंकि वर्क प्रेशर ऐसा कुछ है नहीं, ओवर टाइम की कभी ऐसा सुनने में ज़्यादा आती नहीं है। कोई रेयर केस ही होते हैं जब आपको कुछ ओवर टाइम करना पड़ता है। वर्क लाइफ के मामले में कंपनीज रियली गुड, ठीक है। तो वर्क कल्चर भी कंपनी का, मैं कहूँगा वर्क कल्चर जो है वो वर्क लाइफ अच्छी है, लेकिन वर्क कल्चर आपके प्रोजेक्ट पर डिपेंड करता है। कई बार ऐसा भी होता है काफ़ी सारे प्रोजेक्ट्स में मैनेजर्स वगैरह थोड़े से आपको रूड मिल जाते हैं, लेकिन ओवरऑल कंपनी का अगर मैं बात करूँ तो others IT service based companies से वर्क कल्चर भी अच्छा है, ओवरऑल एक अच्छी कंपनी है। तीसरी बात अगर मैं बात करूँ हाइक्स की, अगर जो लोग पूछते हैं तो हाइक्स में मैं आपको ये बताना चाहूँगा कि इस कंपनी में जो आपकी फर्स्ट ईयर में हाइक है तो वो काफ़ी अच्छी होने वाली है, क्योंकि आप ऐसा ट्रेनी जाते हो उसके बाद आपका फुल टाइम रोल हो जाता है। लेकिन उसके बाद से कंपनी की हाइक अच्छी नहीं है, कंपनी की हाइक्स चार से दस परसेंट के बीच में कहीं रेंज करती है। तो हाइक्स के मामले में कंपनीज नॉट गुड, तो वही बेहतर ऑप्शन होगा कि आप दो या तीन साल बाद स्विच कर लो कंपनी को, ठीक है। और अगर मैं बात करूं इसमें टेस्टिंग डोमेन की, तो टेस्टिंग सबको ही पता है, आपके पास कोड आता है, आपको उसको टेस्ट केसेस वगैरह लिखने होते हैं, कोड को टेस्ट करना होता है, कोई बग्स वगैरह निकलते हैं तो आपको टीम को बताना पड़ता है, तो ये टेस्टिंग का काम होता है, ठीक है। ओवरऑल अगर मैं बात करूं इसमें सैलरीज़ की, तो सैलरीज़ का देखो ऐसा होता है कि जब आप ट्रेनिंग पीरियड में होते हो तो आपकी सैलरी जो होती है वो आ, आ, मेरे हिसाब से अराउंड आपकी होगी एटीन थाउजेंड के समथिंग कुछ आपकी सैलरी होने वाली है। और उसके बाद जब आप आ जाते हो फुल टाइम पे आ जाते हो तो आपकी जो सैलरी है वो आपकी कहीं ट्वेंटी टू थाउजेंड के समथिंग पे रेंज कर रही होती है इन हैंड, सारे पी एफ वी एफ हटा के। तो ये इसका कुछ सैलरी का रहता है। बाकी ओवरऑल आई डोंट थिंक कि और कुछ मुझसे डाउट पूछा गया था, यही सब डाउट पूछे गए थे। एक तो असेसमेंट के बारे में पूछा गया था तो मैंने आपको क्लियर कर दिया है। So I hope this video ने आपको कुछ समझाया होगा इस वीडियो ने, तो thank you so much for watching this video. और अगर आपको और भी कुछ डाउट्स हैं तो आप कमेंट में पूछ सकते हैं, तो मैं आपको क्लियर कर दूंगा। So thank you so much for watching this video.